है गाइस विल्कम बैक टू अनाधर व्लॉग और आज का व्लॉग शुभा शूट करें अप्रॉप्समेटली सुभा के आट या नौ बिजा होगा और बहुत ज्यादा गर्भी होने लगी है फिलाल तो आज कर शीन कुछ ऐसा है कि आज हम लोग अभी जाएंगे मगरबंडी आना है अपनी बाइक में कुछ काम कराना था तो वीडियो में अपने थमलेन में तो इसके अकॉर्डिंग अभी चलते हैं अप्रॉप से आज दस बजे में निकलूंगा गर से और अभी दुपाइस की जाता मतलब गर्मी होने लगी है ना कि उतलब कि 10-11 बजी क्यास पास इतनी जाता गर्मी लगेंगी कुछ कहने को नहीं मतलब अभी मार्च आया नहीं फर्बरी लास्टर रहे गेंगे एंड चलते हैं थोड़ी सा आवाज आ रहे होगी नौइस आ रहा होगा तो चलते हैं सिधा मिलते हैं वहीं पाँच कर बनाद बड़ोग नहीं करेंगे तो तो तो और बहुत करेंगे तो चलते हैं सुधिश्था में अलिकार मश्याइब हो रहा है वासा फिल बारें पार सिम्तक के रीव लग और और दिच्ञार रहा हुं ईसफा नहीं की एसा हो दना हिए देशो तो यह पूर पुररफ है और यह मेरा पुराना वाला बाइक का तो चारो इंडिकेटर चेंज होगे चारो एंड इसके बाद क्या होगा कि बाइक में हजार फिट कराऊंगा तो आरवन वी-3 की हजार आती है बड़ उसको कई इतने काम कराने में तो बूरा बताऊंगा तो अ तो यह इस टाइप का कुछ आपको वरंटी कार्ड मिल जाएगा और इस तो यह इसकी पूरी प्ताइग यह मतलब यह डपा मिलेगा आपको सिंटेक का एंड भाइस साब प्राइस देस तो घ्यारा सु निन्यान रुपए है और काफी बेस्ट प्राइस में आपको मिल जाएगा यहां पर लगवाओगे आपको च्छे साड़े 600 मिल जाएगा तो देख सकते हो जग्मा की स्टीकर्स एंड ग्राफिक्स तो यहां पर मैं पूरी अपनी बाइक का काम यहीं पर कराता हूं और देख सकतो आंगे के फ्रं कि अग्राइस कहते हैं कि मतलब की चीज आपको अच्री मिल जाएगे प्राइस थोड़ा से जाता है अप्डाउन हो जाएगा कोई प्रॉब्लम नहीं है बाट इसका आउट पुट आपको रात नहीं दिखाऊंगा रात में आउट पुट कैसा हा रहा है तो देख सको एंड इस चारों इंडिकेटर यह कंपनी के मतलब सिस्की कहा और यह चौथा रहेगा इसमें लगने को कि अज़ाइस देख से तो यह वाला मैंने लगवाया है अज़ाट मोटो खेर का है मंदब मेड इंडिया है आपको 400 रुपे लग जाएगा मतलब 400 रुपे पूरा फिटिंग सहीत करके चार सुर्पे लगेगा अगर सिंप्टेक लगवाओ तो फंद्रा सो रुपे खर्च करने पड़ेंगे मंदब सिंप्टेक का लगवाओं तो फिटिंग करवाई होगी मंदब 200 रुपे 500 रुपे अधिवाद लगवादिया यह मुझे 660 पड़ गया 1199 में अमार पी है और इसके बाद मेंने यह मोटो केर का ज़सी तो हजार लगवाए है मतलब स्लैसर है अठारा पैटन है तो यह मुझको पड़ गया तो अप्रॉक्स साड़े नौं सूरुपे का तो देशी तो यह काम अधिशार पचास पर गया वालों वेन में तो श्राइब श्राइब तो चाहर रुपे श्राइब काम हो गया एकदम थोड़ा सौर टाइम लेगेगा और फिक गाली रेडी हो जाएगी और आपको साम को इसका रिवीव तिखाऊंगा वालों को कैसी लेजी रात में नाइट सब्सक्राइब काम कराना है और पूरा सब कुछ हो रहा है सब कुछ है आप अगर थोग में लेना चाहते हो तो देख सुन नाइट आई का यह लीडी हे बलफ है वन यह वारंटी पीसमें तो तो थोग में भी आपको मिल जाएगा मतलब आप रीटेल में कराना चाहते हो यह तो पूरा मुनलब पूरा को फीचेंस बगएरा तो काफी सारा एटम है और जॉस्ट बगएरा कुछ भी कराऊंगे तो सब कुछ मिल जाएगा एलावी वील बुलेट बगएरा कि दिख और तिरा पड़ेगा फिसके ऊपर यह यह पूरा सब कुछ होगा जैसे तो काम हो चुका है और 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 बाइक इस तरह लग रही कुछ देख से तो यह पूरा वर्क हुआ है भाई साब सिंपेक्स के हजाड फ्लैसर मतलब इसको लड़ बल सकते हो बल भाई बोल कह सकते हो त तो आज की वीडियो बस इतनी थी और चलो भी चलते बात करते हुए आप से अभी बकर मंडी से निकला हूं बस और अभी तुम्हारा भाई कुछ इंपोर्टेंट काम से जा रहा है बस आज की वीडियो इतने थी वीडियो लगी तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर लेना अपने बाई की चैनल को एंड देख दो यहां पर मलब यह भी रोट पर यह जरी प्योंकिको रोड जाता है तो इस रोड पर आपको थोख मलब समान मिल जाएगा बकर मंडी ही मतलब बकरमंडी से तोड़ा से दूर है इंपोर्टेंट सारी चीज़ें हां में बिल जाएंगी बाइक से आउटो पार्ट्स वगएरा देशे तो इंडियन आउटो मुवाइज वगएरा भारत एक एगनीस के लिए भारत इजिंसी तो यह सीने रात में फ्लैसर का मज़ा सब्सक्राइब कुछ इस तरह लगेगी बाइक और देशे कितना ब्राइट है और फिलाल तो भी देख से तो लाइट के सामने भाइक खड़ी है तो इतना जाता है आपको एफेक्ट पड़ जाएगा मतलब काफी मतलब अंधेरे में काफी अच्छा लुक आएगा और देख सकते हूं इस तरह जलेंगे इडिकेटर एंड एंड एलेडी में तो काफी अच्छा लुक आएगा और अप पीछे देख सकते हूं अभी थोड़ा सा उजाले में ना थोड़ा सा ब्राइटनेस आपको कम लगेगी बट जब अन्धेरे में प्रॉपर रहते हैं तो काफी अच्छा लगता है देख सकते हो मतलब LED बल्फ चेंज हुआ है और मतलब कवर वही है इंडिकेटर वही है बाइक का कमपनी किसे जो मिलता है देख सकते हो मीटर कितना अच्छा लगता है लुक पाइस और इसना पैटर्न भी 17 अशोला है और इसके पूरे पैटर्न अभी चेक कराऊंगे किस तरह पैटर्न आता है देख सकते हो सबसे पहले पैटर्न यह आला आएगा जो इससे में भी जलना है देख से तो और यहां चेंज करते है यह पैटर नमबर 2 देख तो इस तरहीं व्लिंग होगा पिर च determ ऄगे नॉइव यह पैटर नंवर्टीन देख से यस तरह से और यह पैटर नंबर चार इस तरह से इस तरह से होगा आइंड यह तैसर नमबर 5 लेए डेख सकते हूं यह पैटन नमबर छे देख से दो यह मुल्ब नॉर्मल हजार की तरह जलना है यह आया पैटन नमबर साथ देख से दो अवरल यह पैटन काफी अच्छा लग रहा है पैटन नमबर आट काफी उजाला हो जाता देख से दो और यह पैटन नमबर नौ कि इसका सुच यहां पर लगाया है इस जगा पर दिसलिए इसका सुच यहां पर लगा दिया है और पैटन नम्मर तस यह है पैटन नम्मर तस और यह है पैटन नम्मर इलेवन पंदब ग्यारा और यह है पैटन नम्मर बारा और पैटन नम्मर तेरा और यह देखो पैटन नम्मर चौदा और यह पैटन नम्बर 15 और लाज्ट वाला पैटन हो जाएगा यह वाला ट्रीक है और भी इसके बाद आता यह वाला इस तरफ से देखो इस तरह से और अभी तो जाले में थोड़ा सा कम रोशनी लगती है अभी इसको अंधेले में खड़ी करेंगे तब आपको दिखाएंगे